Bihar के Aurangabad जिले में दो दलितों को उठक बैठक कराया गया, थूक चटवाया गया, बोला गया कि थूक के चाटो और नहीं अपना थूक के चाटोगे तो हम थूकेंगे, उसको चाटना पड़ेगा। वजह यह थी कि एक खास कैंडिडेट Balwant Singh जो अगड़ी जाति का है, मुखिया का चुनाव लड़ा था और मुखिया के चुनाव में उस कैंडिडेट को दलितों ने वोट नहीं दिया। तो जो दो दलितों ने उनको वोट नहीं किया था उनको बुलाया गया, उनको कहा गया कि उठक बैठक करो और थूक चाटो, थूक के अगर नहीं थूक के चाटोगे तो हम थूकेंगे, उसको चाटना पड़ेगा। तो क्या Dalit को जीने का अधिकार नहीं है? क्या उसको वोटिंग राइट नहीं है कि किसको वोट करे किसको ना करे? बात करेंगे इस पे, हमारे साथ हैं भीम आर्मी आज़ाद समाज पार्टी के नेता अमर ज्योति जी। क्या स्थिति है Bihar में, कौन सा दौर है ये? नब्बे से पहले का दौर है कि अब आज़ादी से पहले का दौर है, संविधान युग से पहले का दौर है?
देखिए, जब मनुस्मृति था उस समय देश में दलितों को ठाकुरों के द्वारा या फिर जो सो कॉल्ड अपर कास्ट के जो लोग हैं वो उनके द्वारा दलितों को थूक चाटने की व्यवस्था थी और माने इस तरह का वो लोग कान में शीशा पिघला के डालने का व्यवस्था था और माने जीभ काटने का, माने इस सब मनुस्मृति में बनाया हुआ था।
हम्म। कान में शीशा पिघला के डालते,
लेकिन भारत में जब से संविधान लागू हुआ है, अभी भारत में संविधान लागू हुए सत्तर साल से ज़्यादा हो गए, फिर भी अगर इस तरह की घटनाएं देखने को मिल रही है तो कहीं ना कहीं इसमें जहाँ भी ये घटनाएं होती है वहाँ की सरकार दोषी है। और सीधे तौर पे इन घटनाओं को मैं बता देना चाहता हूँ कि ये सीधे तौर पे दलितों को ये लोग तुच्छ मानसिक मानसिकता इनके अंदर भरी हुई है, इसके वजह से दलितों को गिरे हुआ समझते हैं।
तो हमेशा तो Bihar में इस तरह की घटनाएं हो रही है। आप कहाँ, भीम आर्मी कहाँ है?
जी। बिल्कुल भीम आर्मी, मैंने बता देता हूं कि इस घटना में वहां पे प्रशासन ने तुरंत त्वरित कार्रवाई किया है और जो Balwant Singh है उसको अरेस्ट करके जेल भेजा है। और वहां पे आज आज जैसे ही मेरे संज्ञान में घटना है, वहां भीम आर्मी Aurangabad की जो टीम है उनको मैंने बात करके वहां पे भेजा हुआ है। और
चंद्रशेखर आजाद भी ट्वीट किया इस पे,
जी बिल्कुल ट्वीट किए हैं उनका, जी तो ये बिल्कुल अटैक सीधा उनका कहना है कि भाजपा के जहां भी संरक्षण में सरकार चल रही है, चाहे नीतीश कुमार सरकार चला रहे हैं या अन्य भी कहीं प्रदेश में जहां भाजपा का मुख्यमंत्री है, वहां पे दलितों का, पिछड़ों का शोषण लगातार बढ़ रहा है।
तो उन्होंने सीधे बीजेपी पे अटैक किया है। मतलब थूक फेंक के उसको चटवाना मानवता को शर्मसार करने वाली घटना नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल मानवता को शर्मसार करने वाली घटना है। और ऐसे जाहिलों को जो समाज में रहते हैं, ये वोट वोट एक लोकतंत्र में मेरा अपना अधिकार है, हम किसे देंगे हम तय करेंगे। और अगर इसमें कोई अगर जबरदस्ती कहता है कि हमें वोट दीजिए और वोट नहीं देने पर अगर थूक चटवाता है तो ऐसे व्यक्ति को माफी के लायक नहीं है, उसको सख्त से सख्त सजा देना चाहिए।
तो फिर अगले चुनाव में भी उससे लोग डरेंगे Dalit कि इसको वोट नहीं देंगे तो थूक के चटवाएगा। और ये कैसे पता चलता है कि फला व्यक्ति ने वोट हमको नहीं दिया?
वही ना, वो भी बताइए, ईवीएम मशीन में तो घुसा हुआ नहीं था। जिस व्यक्ति से थूक चटवाया गया दोनों व्यक्ति से, क्या उसने देखा था कि उस, उसने वोट दिया या नहीं दिया? उसी गांव में जब वो चुनाव हारा तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ दलितों ने ही उसे वोट नहीं दिया होगा, और भी जाति के जो लोग रहते होंगे वहाँ पे, ठाकुर भी होंगे, ब्राह्मण भी होंगे, वहाँ पे यादव भी होंगे, कोयरी भी होंगे, कुर्मी भी होंगे और अन्य भी ओबीसी और सवर्णों की जाति के लोग रहते होंगे, उन्होंने भी उसको वोट नहीं दिया होगा।
वो ऐसा विधानसभा क्षेत्र है जहाँ से जीतन राम मांझी के बेटा चुनाव लड़े हैं, हाँ, और वहाँ से वो हार गए हैं हालांकि, लेकिन वो मंत्री हैं अनुसूचित जाति के, के विभाग के, कल्याण विभाग के,
जी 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 बिल्कुल, वो मंत्री हैं इस विभाग के और एमएलसी बन के संतोष कुमार सुमन जी वहाँ से वो चुनाव लड़ते हैं।
संतोष कुमार सुमन।
तो वहाँ के दलितों का जो ये घटना दलितों के साथ हुआ है, उनको इस पे ध्यान देना चाहिए और इस मामला पे सख्त से सख्त कार्रवाई करवाने के लिए हम लोग देखिए अभी तो जो जी
क्या करेंगे अब आप? जो घटना थी घटी, सजा मिलने के लिए, सजा भी कहाँ मिलती है एस सी एक्ट में?
जी अभी सजा नहीं मिली है, लेकिन भीम आर्मी और आज़ाद समाज पार्टी अभी जल्द वहाँ पे हमारी टीम वहाँ से रिपोर्ट हम लोग को देगी कि क्या मामला है और हम लोग वहाँ पे अभी तुरंत, मैं खुद जाऊंगा वहाँ पे जा करके और वहाँ पे पीड़ितों से मिलूंगा, उनका बयान लूंगा और सबसे जानकारी लेकर के मामला का हम लोग राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग को और मानवाधिकार जो है उसको लिखूंगा, हम लोग लेट पत्र लिखेंगे।
हम्म। इंसान नहीं है क्या Dalit?
बिल्कुल बताइए, हैवानियत है ये घटना, इंसानियत को शर्मसार करने वाली घटना है। एक Dalit को थूक चटवा देना इस भारत में, जब जब सब लोग आज़ादी के बाद, स्वतंत्रता के बाद, संविधान के बाद जब सब लोग स्वतंत्र होकर के जीवन जी रहे हैं, ऐसे में आप गुलाम
मेरी, हम आप, आप हमारे दोस्त हैं, आप चुनाव लड़ें, हम आपके क्षेत्र के, हमारा मन हुआ नहीं देंगे अमर ज्योति को, दोस्ती तोड़ दीजिएगा।
बिल्कुल नहीं देंगे, नहीं तोड़ेंगे कि काहे दोस्ती तोड़ देंगे?
आपको पता कैसे चलेगा? हम
हम हम एकदम कैसे पता चलेगा मुझे कि आप मुझे वोट दिए हैं या नहीं दिए हैं? तो वोट देने का
ये सुशासन सोलह साल से सरकार है नीतीश कुमार की,
नीतीश कुमार की 16 साल से जो सरकार है ना, ये अगर बिहार में नीतीश कुमार मुख्यमंत्री नहीं होते तो ये इनके बैसाखी वाली सरकार है ना भाई, ये इनकी खुद के दम पे बनाई हुई सरकार थोड़ी है। ये तो भाजपा के वोट पे जीतते हैं और भाजपा से गठबंधन करके सब दिन ये मुख्यमंत्री बने रहे हैं, तो उनके दम पे चलते हैं, तो इनकी औकात नहीं। आप देखिए ना भाई, इन Bihar सरकार के मंत्री, उप मुख्यमंत्री, इनका भाजपा का जो अलायंस पार्टनर जो एमएलए हैं, एमपी हैं, मिनिस्टर हैं, वो अब नीतीश कुमार के खिलाफ बयान दे रहे हैं। वो कह रहे हैं कि विशेष राज्य की दर्जा की कोई बहुत बड़ी मांग नहीं है, उप मुख्यमंत्री ने बयान दिया है।
उप मुख्यमंत्री बोले विशेष, हाँ विजेंद्र यादव बोलते हैं कि जरूरत है, जदयू के मंत्री है।
सम, हाँ, सम्राट चौधरी बिल्कुल, विजय विजेंद्र यादव कहते हैं कि जरूरत है विशेष राज्य की दर्जे की। सम्राट चौधरी भी नीतीश कुमार के खिलाफ बयान देते हैं, इनका जो कानून है उसका वो लोग विरोध करते हैं। यहाँ तक कि जातीय जनगणना की जहाँ तक बात है, देखिए नीतीश कुमार ने कहा कि हम जनगणना कराएंगे, इनका साथी जो गठबंधन का साथी है जो मजबूत है भाजपा, वो कह रहा है कि नहीं जातीय जनगणना केंद्र में, वो लोग कह रहा है कि नहीं होगा। यहाँ Bihar का जो भाजपा का प्रदेश अध्यक्ष है वो लोग कह रहे हैं कि हम लोग जाएंगे, अपनी राष्ट्रीय कोर कमेटी से बात करेंगे कि नीतीश कुमार का जो निर्णय है उस पर समर्थन करना है कि नहीं करना है। तो नीतीश कुमार दोहरी रणनीति के तहत चल रहे हैं और ये सरकार में भी बने रहना चाहते हैं और Bihar के जो दुर्दशा है उसके ये जिम्मेदारी भी नहीं लेना चाहते हैं। कह देते हैं कि हमारी थोड़ी जिम्मेदारी है तो हम दोनों की साझी सरकार है, जब चुनाव में आएंगे तो यही कहेंगे ना कि भाई भाजपा भी हमारे साथ थी, सिर्फ मेरी गलती क्या है। तो ये इनका दोहरा चरित्र के वजह से Bihar में दलितों के प्रति घटनाएं बढ़ी हैं। आए दिन कभी गोपालगंज में बारात में खाना खाने पे मार दिया जाता है, कहाँ नहीं।
कहाँ नहीं हुआ? गया में, गोपालगंज, छपरा, नवादा, नालंदा, कहाँ नहीं हो रहा है?
बिल्कुल, Bihar का कोई ऐसा जिला नहीं है जहां पे दलितों के प्रति अत्याचार की घटनाएं नहीं बढ़ी हैं और लगातार हो रही हैं, फिर भी इस पे अंकुश नहीं लगाया जा रहा है। मैं तो आपको बता देना चाहता हूं कि एक समय था जब 1977 के आसपास जब Bihar के मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर जी हुआ करते थे, उन्होंने दलितों को हथियार देने के लिए आदेश जारी किया था और Bihar के तकरीबन 10 जिलों में जहां भी
एक हजार दलितों को हथियार दिए थे, लाइसेंस भी दिए थे, ट्रेनिंग भी दिए थे।
जी बिल्कुल दिए थे। तो जहां भी अत्याचार की घटनाएं बढ़ी थी उस समय Bihar के जिन जिन जिलों में ज्यादा दलितों के प्रति अत्याचार होता था,
पटना, Aurangabad, नालंदा, नवादा,
भोजपुर, गया और बहुत सारे जिला हैं, मुंगेर है, जमुई, वहाँ सभी जगह पे हर जिले से सौ सौ दलितों को सरकारी लाइसेंस दे करके हथियार दिया गया था।
मुंगेर, जमुई, बेगूसराय भी।
तो अब समय आ गया है कि जिस तरह से दलितों पे अत्याचार बढ़ा है और लगातार इस तरह की घटनाएं देखने को मिल रही है, थूक चटवाया जा रहा है, किसी को बारात में खाना खाने पे साथ में उठा दिया जा रहा है, मारपीट किया जा रहा है, माने इस तरह की जो घटनाएं हैं, घोड़ी पे चढ़ने पे दलितों को उतार दिया जा रहा है, इस तरह की जो घटनाएं हैं, इनको रोकने के लिए फिर से मैं मांग करूंगा कि Bihar सरकार को और नीतीश कुमार जो कहते हैं कि मैं भी पिछड़ा का बेटा हूं, इनको भी Bihar के दलितों को हर जिले में कम से कम एक हजार दलितों को लाइसेंसी हथियार देना चाहिए ताकि इनके ऊपर अत्याचार रुक सके, इनके ऊपर जुर्म, ज्यादती और जो शोषण की घटनाएं हो रही है वो बंद हो सके।
तो क्या Dalit इंसान नहीं है? उसको वोट देने का अधिकार तो है, लेकिन किसको दे इस बात का अधिकार नहीं है। थूक चटवाया जाता है, उठक बैठक कराया जाता है, मानवता को शर्मसार किया जाता है। भीम आर्मी और आज़ाद समाज पार्टी के नेता अमर ज्योति का कहना है कि दलितों को हर जिले में एक एक हज़ार हथियार दिया जाए, लाइसेंस दिया जाए, उनको ट्रेनिंग दी जाए ताकि उनकी सुरक्षा हो सके। सामंती लोग, अगड़ी जाति के लोग उन पर इस तरह से हमला ना करें, उन पर इस तरह से अत्याचार ना करें। आपकी क्या प्रतिक्रिया है पूरी बातचीत पे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। फेसबुक वीडियो देख रहे हैं शेयर कीजिए, पेज को लाइक फॉलो नहीं किया तो कर लीजिए। यूट्यूब पे ये वीडियो देख रहे हैं सब्सक्राइबर नहीं हमारे तो घंटी बजा कीजिए। जय भीम, जय भारत।